आज तेलंगाना स्टेट अंटी नार्कोटिक्स ब्यूरो और सूरारम पोलीस साइबराबाद दोनों ने जॉइंट ऑपरेशन में एक मैनुफाक्टरिंग युनिट को मैनुफाक्टरिंग गैंग को हम गिराफ्तार करें इसमें तीन लोग तीन लोग इसमें अक्यूजड है एक कम्मा श्रीनिवास ये गाजुल रामारम का रहने वाला है और नेटिव वेश्ट गोदावरी डिस्टिक्ट और दूसरा नरसिम मराजू अलियास अजै ये आक्वा क करता है और ये आंद्रा का ये और अलियास पंडू नागराजू ये भी प्राइवेट एंप्लॉई है और ये गाजुल राम राम का रहने वाला है ये तीनों के पास 60 ग्राम्स का मेतामफेटमाइन ड्रग और लिक्विड मेतामफेटमाइन लिक्विड फॉर्म में ये हमको 700 मिला है और असिटोन बॉटल ये भी एक केमिकल है और त्री सेलफोन ये पूरा मेटिरियल हमने बरामत किया है और कमा श्री निवास के ओपर अल्रेड़ी इनसीबी में 2013 में एक केस है वो 2013 के बाद ये गिरफ्तार होके चार साल जेल में रहा और रिलीज होने के बाद 2017 में ये बाकी दो अकिउस से मिलकर ये इसके पास जो लिक्विड मेतामफेटमाइन था उसका प्रोसेसिंग करके लोकल में बेचने का प्लान किये है ये तीन ल और लास्ट टू येर से कर रहे थे इनके पास 20 to 25 लिटर का लिक्विड मेतामफेटमाइन था और ये थोड़ा केmical procedures के बाद एपरॉक्जमेटली 6 kg का क्रिस्टल मेतामफेटमाइन निकला इसमें से ये लास्ट टू येर से ये बेच रहे थे इसका पूरा कीमत अपरॉक् का होगा और एक क्रेडिबल इंफर्मेशन पे ये जॉइंट ऑपरेशन किये हैं हम सूरारम पोलीस और टीए स्नाब ने ये पूरा बरामत करके इन तीन लोगों को गिरफतार किये हैं और ये पूरा ऑपरेशन में डीएस्पी श्रीदर टीए स्नाब के तीन इंस्पेक्टर र सूरारम पोलीस का पूरा स्टाफ इसमें बहुत अच्छा काम किये इन सब लोगों को मैं अप्रिशेट कर रहा हूं